अभी कांच हूँ इसलिए चुभ रहा हूँ, जिस दिन आईना बनूँगा उस दिन दुनिया देखेगी। आज, आज हमें पढ़ना है जो हम पढ़ रहे थे, नेमिंग खत्म करी थी, ठीक है, नेमिंग ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड्स खत्म करी थी, शुरू करेंगे। मैंने बोला था क्योंकि मैं Substituent का पार्ट अभी नहीं ले रहा हूँ, तो Substituent का पार्ट इसमें पूरी अलग से Substituent वाली वीडियो, जिसमें बच्चों को थोड़ी बहुत कंफ्यूजन रहती है कि Substituent जब लगे होते हैं तो तब नेमिंग कैसे करते हैं, या जब डबल बॉन्ड ट्रिपल बॉन्ड कोने मतलब लास्ट पोजीशन के बजाय कहीं बीच में लगा होता है तब नेमिंग कैसे करते हैं, नंबरिंग कैसे करते हैं, लॉन्गेस्ट Carbon Carbon वाली चेन कैसे लेते हैं और सारी चीज़ें, ठीक है। तो आज पूरी इसी की प्रैक्टिस करेंगे, ठीक है। हेडिंग डाल लेना नोट्स में। देखो मैं आपको बताऊं कि नेमिंग एक्चुअल में करी कैसे जाती है। नेमिंग में जब हम किसी चीज़ की नेमिंग करते हैं तो पहले लिखते हैं Substituent। पहले क्या लिखते हैं? Substituent। ये क्या होता है आज इसके ऊपर पूरा लेक्चर है, अभी सब समझ में आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद लिखते हैं वर्ड रूट, जो मैंने आपको बताई थी मैथ एथ वाली, ठीक है, ठीक है ना। उसके बाद लिखते हैं सफिक्स, वही सफिक्स मतलब एन, इन, आइन, मतलब जो भी है, सिंगल बॉन्ड है, डबल बॉन्ड है, ट्रिपल बॉन्ड है। इसके पहले वाले लेक्चर में सिर्फ ये इन दोनों के बारे में बात करी थी, वर्ड रूट और सफिक्स के बारे में, क्योंकि तब मैंने Substituent मैंने सोचा था अलग लेक्चर में आपको पढ़ाऊंगा। तो आज प्रॉपर नेमिंग होगी जिसमें Substituent भी आएगा कि जब Substituent होता है तो कैसे डील करते हैं, कैसे नेमिंग करते हैं। तो आइए समझते हैं पहले Substituent क्या होता है, पहले इसे समझना जरूरी है। देखिए आपके सिलेबस में ये Substituent खाली वहां पे लगा है जहां पे सब सिंगल बॉन्ड हो, और आपके शायद बुक में नाम भी दे रखा है कि branched, naming of branched saturated hydrocarbons. मतलब देखो Substituent होता है जो एक, जैसे हमने कितनी नेमिंग करी, जैसे ऐसी नेमिंग करी है ना हमने, सी सी सी, मान लो चार Carbon की नेमिंग करी, जैसे ब्यूटेन बोल देते थे हाइड्रोजन लगा के, ठीक है, इसका फॉर्मूला बन जाता था। अब ये जो है ना इसमें ब्रांच्ड आ जाएंगी, ब्रांच मतलब ये बिल्कुल स्ट्रेट चेन के बजाय कोई Carbon मान लो ऐसा लग गया, पहले यही वाला एग्जाम्पल ले लेते हैं, कोई Carbon मान लो ऐसे लगा दिया, ठीक है। तो अब इसकी नेमिंग कैसे करेंगे, ब्रांच हो गया ये, देखो स्ट्रेट Carbon की जगह, स्ट्रेट Carbon लाइन की जगह ब्रांच हो गया, एक Carbon नीचे लगा दूंगा, एक यहाँ पे लगा दूंगा, मतलब कैसे भी लगा दूं, ब्रांच बना दिया इसे, स्ट्रेट लाइन की जगह ब्रांच बना दिया, ठीक है। बात समझ में आई। यहाँ हम पढ़ रहे हैं Substituent क्या होता है, ठीक है। आओ देखते हैं क्या होता है। ब्रांच बना दिया, क्या बनाना है, ब्रांच्ड। तो देखो रूल नंबर वन, नोट्स में चाहे लिख भी सकते हैं। रूल नंबर वन होता है, रूल नंबर वन होता है longest, longest carbon carbon chain को फाइंड करना, चेन को फाइंड करना।
रूल नंबर वन, ठीक है। इस रूल नंबर वन में क्या करना होता है, देखो इस रूल नंबर वन में आपको लॉन्गेस्ट Carbon Carbon चेन ढूंढनी है। मतलब लॉन्गेस्ट Carbon Carbon चेन, पहले देखो क्या होता है कि ऐसी चेन, मतलब ऐसी चेन ढूंढनी है जिसमें अगर आप चलो लाइन में तो सबसे ज़्यादा नंबर ऑफ Carbon मिले। तो देखो मैं लाइन में कैसे चलता हूँ, मैं ऐसे चल सकता हूँ। देखो लाइन में चलना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, कैसे चलना है। देखो मैं पहला पार्ट ऐसे चल सकता हूँ, ठीक है, एक चेन ये बना सकता हूँ, ये वाली देखो ये चेन, ठीक है। अब ऐसे नहीं चल सकता कि इसको भी मिला के फिर इसको ऊपर जाके ऐसे चल दूँ ना, मैं खाली जहाँ डबल, देखो यहाँ पे देखो जहाँ बॉन्ड्स बने ना उसकी लाइन में चल सकता हूँ। जैसे ये बॉन्ड बना, ठीक है, उसके बाद ये बॉन्ड बना, तो इस वाले Carbon को ले लो। अब यहाँ से ये वाला Carbon इस वाले Carbon से किसी बॉन्ड से नहीं जुड़ा, तो मैं यहाँ से ऐसे नहीं चल सकता, ठीक है। ये चेन बनाने का नियम होता है, ये समझना बहुत जरूरी है। काफ़ी बच्चों को इसी में दिक्कत होती है कि चेन कैसे बनाते हैं, ठीक है। तो पहली दे-, चेन देखो ये बन गई, पहली एक पॉसिबल चेन ये है। दूसरी पॉसिबल चेन क्या है, देखो अगर मैं यहाँ से चलूँ तो इस वाले Carbon को लूँगा, इस वाले Carbon को लूँगा और इस वाले Carbon को लूँगा। देखो ऐसे भी तो चल सकता हूँ, इस वाले Carbon को लिया, इस वाले Carbon को लिया, ये वाला Carbon इससे भी जुड़ा है, यहाँ चलने के बजाय इससे भी जुड़ा, तो मैंने यहाँ चल लिया। अब यहाँ से यहाँ नहीं चल सकते क्योंकि इन दोनों Carbon किसी भी बॉन्ड से नहीं जुड़े हैं, ठीक है। बात समझ में आई? तो अभी तक मैंने दो चेन बनाई, एक देखो, एक ये, ये वाली एक और एक ये वाली, ठीक है। कितनी पॉसिबल चेन्स बन सकती है पहले सब बनानी होती है। जैसे एक ये बन गई, एक ये बन गई, एक और क्या बन सकती है, देखो एक ये पूरी बन सकती है, ये पूरी ऐसे, ये देखो, अरे भाई ये सारे Carbon जुड़े हुए हैं, जुड़े हुए हैं साथ में, तो एक ये चेन ये बन गई। अब देखो मेरे पास तीन चेन बनी, पहली ऐसे जाके ऐसा आ गया, इसमें नंबर ऑफ Carbon कितने हैं, तीन, ठीक है। दूसरी चेन में ऐसा आया, ऐसा आया, ऐसा आ गया, तो एक दो तीन चार Carbon है मेरे पास, ठीक है। और जो लास्ट चेन थी वो मेरी सीधी थी बिल्कुल, एक दो तीन चार, इस वाले चेन में भी चार Carbon है, ठीक है। तो सबसे पहली बात तो होती है, सबसे पहली बात होती है चेन बनाना, ठीक है, कि कितनी पॉसिबल चेन्स बन सकती हैं। इसमें मेरे पास थ्री चेन्स बन रही थी और, आ, तीनों चेन में मेरे पास देखो एक में थ्री Carbon थे, एक में फोर Carbon, एक में फोर Carbon, ठीक है। ये चेन बन गई। लॉन्गेस्ट Carbon Carbon चेन को फाइंड करना, ठीक है, फाइंड कर लिया, ठीक है। अब इसमें से लॉन्गेस्ट कौन सी अभी फाइंड नहीं करा है, अभी खाली Carbon Carbon चेन कितनी बन सकती है ये फाइंड करा है। ये टर्म को पहचान, लॉन्गेस्ट, लॉन्गेस्ट का मतलब क्या है, लॉन्गेस्ट का मतलब जिसमें सबसे ज्यादा नंबर ऑफ Carbon हो। मेरे साथ बोलो, जिसमें सबसे ज्यादा नंबर ऑफ Carbon हो। अब देखो इस वाली में थ्री है, इन दोनों में फोर है, तो पहली बात तो इसमें ये हो ही नहीं सकती क्योंकि इसमें कम है। अब इन दोनों में देखो को-, किसको लूँ, दोनों फोर फोर है, किसी को भी ले सकते हो, दोनों में सेम नंबर ऑफ Carbon है, किसी को भी ले सकते हो लॉन्गेस्ट लॉन्गेस्ट चेन। तो मैं ईजी के लिए ये वाली चेन ले लेता हूँ, मान लो ये वाली है मेरी लॉन्गेस्ट लॉन्गेस्ट Carbon चेन, ठीक है। तो ये पहला रूल था, इसे समझना बहुत जरूरी है। एक बार मैं रिकैप कर देता हूँ। जो भी आपको स्ट्रक्चर दिया हो, अगर ब्रांच दिया हो, देखो अगर ब्रांच बना दिया कि स्ट्रेट लाइन की जगह थोड़ा ब्रांच कर दिया, यहाँ भी लगा सकते हो एक Carbon, कहीं और भी लगा सकते हो, ठीक है। तो उसमें क्या करना था, सबसे पहले लॉन्गेस्ट Carbon Carbon चेन को फाइंड करना है। तो पहले क्या करो, Carbon Carbon चेन कितनी बन सकती है वो फाइंड करो। देखो मैं ऐसे आ सकता था, फिर सीधे जा सकता था, ये पूरी एक चेन बन गई। मैं ऐसे आके ऐसे जा सकता था, ये दूसरी चेन बनी। और, अ, सबसे इंपॉर्टेंट बात, यहाँ जाने के बाद आप यहाँ नहीं जा सकते क्योंकि ये दोनों Carbon किसी बॉन्ड से नहीं जुड़े हैं, ठीक है। जो Carbon बॉन्ड से जुड़े हैं उसी को चेन में ले जाता है, ठीक है। और लास्ट वाली चेन में कैसे जा सकता था, यहाँ से शुरू करता और ऐसे जाके यहाँ चले जाता, ठीक है। और ऐसे जाके यहाँ भी चले जाता, वो तो सेम ही बात होती। यहाँ चला गया, थ्री चेन मिली, एक में थ्री Carbon थे, एक में फोर, एक में फोर, ठीक है। तो लॉन्गेस्ट चुननी है तो थ्री वाले को काट दिया, दोनों फोर फोर थे, सेम थे, कोई सी भी ले सकते हो, या तो ये वाली या तो ये पूरी। तो मैंने क्या करा, ईजी पड़े आपके लिए ताकि ये पूरी वाली ले ली। तो मेरे पास लॉन्गेस्ट Carbon Carbon चेन कौन सी होगी, ये पूरी चेन, ठीक है। ये पहला रूल है और ये सबसे इंपॉर्टेंट रूल है, बच्चों को इसमें कंफ्यूजन होती है। अगर ये रूल क्लियर है तो आओ सेकंड रूल पे बढ़ते हैं, ठीक है। यही स्ट्रक्चर है, अभी फिर से बना देता हूँ, यहाँ पे थोड़ी मैस हो गया था इसलिए मैं इसको मिटा रहा हूँ। अब देखो मेरे पास क्या था, सी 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 और यहाँ पे एक ब्रांच सी जुड़ा था। लॉन्गेस्ट Carbon Carbon चेन मैंने बता ही दिया, ये वाली मैंने ली है। ये वाली भी ले सकता था लेकिन इजी पड़े इसलिए ये वाली ली है, ठीक है। अब इसके बाद सेकेंड रूल क्या होता है, सेकेंड रूल, जो भी Carbon छूट गया, मतलब जो भी, देखो एक पूरी चेन मान ली, ठीक है, ठीक है, जो लेफ्ट, ये जो लेफ्ट Carbon होता है ना, left carbon in the chain, left carbon को कहा जाता है Substituent, ठीक है। इस जो, जो भी Carbon बच गया, अब देखो मैं ये बना देता तब भी लॉन्गेस्ट चेन मान लो यही होती, तो दो Carbon बच गए तो इन दोनों को Substituent कहा जाता है। मतलब जितने भी Carbon लेफ्ट हो गए, देखो लॉन्गेस्ट लॉन्गेस्ट चेन पता चल गई, उसको मार्क कर लो, फिर जितने भी Carbon बच गए, कहीं और लगे हैं, ब्रांच में लगे हैं, उन सब Carbon को क्या कहा जाता है, Substituent कहा जाता है। क्या कहा जाता है, Substituent, ठीक है। बात समझ में आ गई Substituent क्या होता है, ठीक है। अब इस सब्सटी-, अब देखो, अब इस कंपाउंड की नेमिंग कैसे करी जाए, इसको कहा क्या कहा जाता है, Substituent है ये, ठीक है। अब सेकंड स्टेप, जो सबसे पहला स्टेप ही होना चाहिए, स्ट्रक्चर बनाने के बाद हाइड्रोजन की वैलेंसीज फिल करो। देखो हाइड्रोजन की वैलेंसीज कैसे फिल करोगे, हाइड्रोजन की वैलेंसी फिल करना आता है कि नहीं आता, सबसे ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। काफ़ी लोगों को ये नहीं पता हाइड्रोजन की वैलेंसीज कैसे फिल करते हैं, मतलब Carbon की वैलेंसी कैसे हाइड्रोजन से फिल करते हैं और वो इतना आगे बढ़ जाते हैं। देखो सिंपल सी बात है, इस वाले Carbon को देखो खाली एक ही वैलेंसी फिल हो रही है क्योंकि एक ही बॉन्ड बना रखा है, तीन वैलेंसी बची है, तो तीन हाइड्रोजन लगा दो, ठीक है।
इस वाले Carbon को देखो ध्यान से, बच्चे इसमें कंफ्यूज आते हैं। एक वैलेंसी यहाँ से पूरी है, एक वैलेंसी यहाँ से पूरी, एक यहाँ से पूरी है, तो सर सिर्फ एक वैलेंसी बची है तो एक हाइड्रोजन लगा दिया। इस वाले Carbon को देखो एक वैलेंसी, ये मैं बार बार नहीं बताऊंगा, सिर्फ अभी बता रहा हूँ, याद कर लो, मतलब कैसे होता है सीख लो। इस वाले Carbon को देखो एक वैलेंसी यहाँ से सेटिस्फाइड है, एक कितनी वैलेंसी सेटिस्फाई करनी होती है, चार, एक यहाँ से सेटिस्फाई है, एक यहाँ से सेटिस्फाई है, कितनी बची, दो बची, तो दो बॉन्ड लगा दो हाइड्रोजन से। ऐसे इस वाले Carbon को देखो, इस वाले Carbon की सिर्फ एक ही वैलेंसी पूरी है, इस वाले Carbon को देखो सिर्फ एक ही वैलेंसी पूरी है, तीन वैलेंसी बची है, तो तीन हाइड्रोजन से वैलेंसी पूरी कर लो, तीन हाइड्रो-, हाइड्रोजन के साथ Carbon का सिंगल बॉन्ड बना दो। हाइड्रोजन वैलेंसी पूरी होगी। मैं एक बार फिर से स्ट्रक्चर को बना देता हूँ, अब तो क्लियर होगा, ठीक है। अब देखो इस स्ट्रक्चर को मैं कंडेंस्ड फॉर्म में भी लिख सकता हूँ। कौन सा form, condensed form. Condensed form क्या कहता है, ये जो जितने भी हाइड्रोजन के नंबर हैं इसे Carbon के बगल में लिख दो। जैसे सी है Carbon और ये कितने हाइड्रोजन है, थ्री हाइड्रोजन, तो मैं इसे लिख सकता हूँ C H three. Condense form कहा जाता है, इससे आसान हो जाता है। ऐसी एक सिंगल बॉन्ड है। फिर इस वाले Carbon के पास देखो कितने हैं हाइड्रोजन, अच्छा इस वाले Carbon के हाइड्रोजन लगाना भूल गया मैं, अभी लगाता हूँ। देखो इस वाले Carbon के पास कितने, अ, हाइड्रोजन है, सिर्फ एक हाइड्रोजन है और नीचे एक सिंगल बॉन्ड बन रहा है, ठीक है। ऐसे फिर सिंगल बॉन्ड बनाओ, इस वाले Carbon के मतलब Carbon लिखो, फिर देखो कितने हाइड्रोजन, वन टू, तो एच टू कर लो, फिर सिंगल बॉन्ड। इस वाले Carbon को देखो कितने हाइड्रोजन है, वन टू थ्री, तो सी एच थ्री लिख लो। अब आओ इस वाले Carbon की वैलेंसी भी फिल कर लो जो मैं भूल गया, एक सिर्फ एक बॉन्ड पूरा है, देख लो ना, अरे भाई इस वाले Carbon को ऐसे बाहर निकाल लो, सिर्फ एक बॉन्ड ही पूरा है, यानी तीन से वैलेंसी फिल करनी पड़ेगी, एक यहाँ लगा दिया, एक यहाँ लगा दिया, एक यहाँ लगा दिया, यानी इस वाले Carbon के कितना हाइड्रोजन लगे, वन टू थ्री, तो सी एच थ्री लिख लो। ऐसे लिखते हैं कंडेंस फॉर्म में, ठीक है। स्ट्रक्चरल फॉर्म को ऐसे लिखा जाता है कंडेंस फॉर्म में, कुछ बड़ी बात नहीं है, बस Carbon के आगे जितने भी हाइड्रोजन है उसको एच थ्री, एच सिंगल है तो एच, दो हाइड्रोजन लगे तो एच टू, ऐसे ऐसे करके लिख सकते हो और आसान हो जाएगा समझना। ये थोड़ा बड़ा सा लगता है, भयंकर सा, ये थोड़ा सॉर्टेड रखता है, बढ़िया लगता है, ठीक है। तो हम इसको बाहर लिख लेता हूँ, फिर चलते हैं बाकी रूल्स पे और फिर प्रॉपर नेमिंग सीखते हैं। बस एक बार नेमिंग सीख जाओगे, रूल समझ लो, अभी नोट्स में लिख लो अच्छे से, समझ लो बात को, फिर जब एग्जाम्पल्स करोगे मेरे साथ दो चार हाँ की नेमिंग ऐसे करोगे तो समझ जाओगे, ठीक है। हाँ देखो क्या था, सी एच थ्री था, सी एच था, यहाँ सी एच थ्री था, मैं वही लिख रहा हूँ, घबराना मत, सिखा चुका हूँ कैसे लिखते हैं। सी एच टू था, सी एच थ्री था, यही था, ठीक है। अब देखो इसे हमने क्या माना, सब्सटीट्यूएंट, ठीक है, इसे क्या माना, सब्सटीट्यूएंट। तो इस सब्सटीट्यूएंट को नेम कैसे करते हैं, इसका नाम है, पहले मैं नाम ही लिख देता हूँ, इसको कहा जाता है मिथाइल। इसको क्या कहा जाता है, मिथाइल क्यों कहा जाता है? सबसे पहले सब्स्टिट्यूएंट का नाम पता होना चाहिए। जैसे सी एच थ्री मिला मुझे, ये सी एच थ्री है सब्स्टिट्यूएंट, इसका नाम होता है मिथाइल। ये कैसे पता चला? देखो सी एच फोर क्या होता है? मिथेन, ठीक है, उसमें से एक हाइड्रोजन माइनस कर दो तो क्या बन जाएगा? सी एच थ्री बन जाएगा, तो इसको कहा जाता है मिथाइल। मिथेन का हो गया मिथाइल। और समझाता हूँ, जैसे सी टू एच सिक्स था, सी टू एच सिक्स था, ये इसका फॉर्मूला होगा सी एच थ्री। जहाँ भी अब ये छोटी छोटी चीज़ें टेंथ क्लास में याद कर लो कि जहाँ भी सी एच थ्री मिले इसका मतलब वो मिथाइल है। अभी और समझाता हूँ कैसे होता है। सी टू एच सिक्स में सी टू एच सिक्स क्या है पहले ये समझो, एथेन है, इथेन याद करो, C two H six ethane है। इथेन से एक हाइड्रोजन माइनस करोगे तो बन जाएगा इथेन का बन जाएगा इथाइल। तो फॉर्मूला क्या होगा? सी टू एच फाइव। तो यहाँ अगर कभी भी सी टू एच फाइव दिखे तो समझ जाना वो इथाइल है। ऐसी करते करते मान लो ये, इसको कहा जाता है propyl, propane, C three H eight क्या कहा जाता है इसे? प्रोपेन। प्रोपेन से एक हाइड्रोजन माइनस करोगे बन जाएगा प्रोपाइल। फॉर्मूला क्या होगा? सी थ्री एच सेवन, ठीक है। वैसे तो मिथाइल इथाइल ज़्यादा यूज होता है, प्रोपाइल कम है। खाली इन तीन को वैसे याद कर लो, याद ही कर लो अगर ना समझ में आए। वैसे सम, समझ में आना चाहिए कि जो भी मेन फॉर्मूला होता है जैसे मीथेन, इथेन, प्रोपेन, उसमें से एक एक हाइड्रोजन माइनस कर दोगे तो C H three, C two H five, C three H seven, और नाम क्या पड़ जाएगा? मीथेन से मिथाइल, इथेन से इथाइल, प्रोपेन से प्रोपाइल, ठीक है। तो ये सी एच थ्री है, सी एच थ्री का क्या नाम है? मिथाइल। यानी जो सब्स्टिट्यूएंट लगा, कौन सा सब्स्टिट्यूएंट लगा है? मिथाइल। तो थर्ड रूल क्या बन गया? Substituent को पहचानना। थर्ड रूल लिख लो, Substituent को पहचानना, Substituent कौन सा उसका नाम लिखना, ठीक है। आओ और समझते हैं, फोर्थ रूल समझते हैं जो सबसे इंपॉर्टेंट है, जो नेमिंग में काम आएगा, ठीक है। फोर्थ रूल, फोर्थ रूल है नंबरिंग करना। क्या करना? नंबरिंग करना। नंबरिंग ऑफ, जैसे अभी तक आपने नंबरिंग नहीं सीखी है, ठीक है। जो भी डबल बॉन्ड ट्रिपल बॉन्ड लगता था, कोने में लगता था तो लिख देते थे, प्रॉपर नाम लिख देते थे, कोई इसमें नंबरिंग की झंझट नहीं थी। यहाँ नंबरिंग करनी पड़ती है। यहाँ क्या नंबरिंग करनी पड़ती है? जैसे ये लॉन्गेस्ट Carbon Carbon चेन है, तो लॉन्गेस्ट Carbon Carbon चेन की नंबरिंग इस प्रकार करी जाती है, मेरे साथ बोलो, इस प्रकार करी जाती है जहां से Substituent पास पड़े। जैसे नंबरिंग मतलब वन टू थ्री फोर, जैसे चार Carbon है तो फोर तक नंबरिंग जाएगी। लेकिन कहाँ से शुरू करेंगे? आप कुछ बच्चों के दिमाग में होगा, सबसे पहले तो सबसे कोने से स्टार्ट करते हैं। अब कोने से स्टार्ट करने के दो ऑप्शन है, या तो मैं यहाँ से स्टार्ट कर सकता हूँ या तो यहाँ से स्टार्ट कर सकता हूँ, ठीक है। लेकिन स्टार्ट कहाँ से करनी है? जहाँ से Substituent पास पड़े। मेरे साथ बोलो, जहाँ से Substituent पास पड़े वहां से नंबरिंग स्टार्ट करनी है। अब देखो यहाँ से अगर स्टार्ट करो तो वन टू थ्री, थ्री पे Substituent पड़ रहा है। यहाँ से स्टार्ट करो तो वन टू, टू पे Substituent पड़ रहा है, तो यहाँ से पास पड़ रहा है तो मैं नंबरिंग करूंगा वन टू थ्री फोर, ठीक है। ये नंबरिंग हो गई। लॉन्गेस्ट Carbon Carbon चेन की ही नंबरिंग करनी है सिर्फ, ठीक है। और कहाँ से करनी है? जहां से Substituent पास पड़े। यहाँ से थ्री पे पड़ रहा था लेकिन यहाँ से टू पे पड़ रहा था, तो यहाँ से नंबरिंग कर ली। अब देखो, अब, अब आएगी इसकी नेमिंग। अब नेमिंग कैसे करते हैं?
सबसे पहले मोना मैंने नेमिंग करने के लिए क्या लिखना होता है, सब्स्टिट्यूएंट का नाम। अब देखो सब्स्टिट्यूएंट का नाम है मिथाइल। मिथाइल कहाँ लगा है, देखो टू नंबर पे लगा है, टू नंबर पे मिथाइल लगा है, तो हम क्या लिखेंगे, टू मिथाइल। टू नंबर पे लगा है ना मिथाइल, तो कहा जाता है टू मिथाइल। फिर लॉन्गेस्ट Carbon Carbon चेन में कितने Carbon है, one two three four. Four carbon के लिए क्या रूट वर्ड होता है, अब देखो सब्स्टिट्यूएंट के बाद लिखना होता है रूट वर्ड, फिर लिखना होता है सफिक्स। तो सब्स्टिट्यूएंट हो गया, टू पे मिथाइल लगा है, सब्स्टिट्यूएंट हो गया, फिर क्या लिखना होता है, रूट वर्ड। अब रूट वर्ड के लिए देखो कितने Carbon है, अब इस वाले Carbon को नहीं गिनना, कहीं गिन लो फाइव Carbon है, नहीं, सिर्फ लॉन्गेस्ट Carbon Carbon चेन के Carbon को देखना, तो one two three four, four carbon के लिए ब्यूट, सिंगल बॉन्ड है हर जगह तो एन। ये हो गई नेमिंग, ठीक है, ऐसे करी जाती है नेमिंग। सारे रूल चार स्टेप्स में मैंने आपको बता दिए, बिल्कुल प्रॉपर तरीके से समझा देते कि कैसे नेमिंग करनी होती है, ठीक है। अगर ना भी समझ में आया तो आप जब एग्जाम्पल्स करेंगे, दो चार Questions करेंगे, दो चार नेमिंग पढ़ेंगे तो बिल्कुल क्लियर हो जाएगा, ठीक है। आओ करते हैं दो चार एग्जाम्पल्स यहीं करते हैं, ठीक है, साथ में करेंगे तो बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। कोई बड़ा टॉपिक भी नहीं है और आप में, आपके सिलेबस में ज़्यादा है भी नहीं, ठीक है, तो घबराना नहीं है, खाली सिंगल बॉन्ड में ही है ऐसी सब्स्टिट्यूएंट, और सब्स्टिट्यूएंट भी हर जगह सी एच थ्री या सी टू एच फाइव ही मिलते हैं, इथाइल मिथाइल ही नहीं मिलते हैं, तो काफ़ी चीज़ें तो आपको याद ही कर लेनी है, लेकिन समझना भी अच्छे से है, ठीक है। तो अब चलो साथ में मिलते हैं, करते हैं जो दो चार अच्छे अच्छे न्यूमेरिकल्स मतलब Questions. देखो और थोड़े एग्जाम्पल्स करते हैं और समझ में आएगा, ठीक है। और एग्जाम्पल्स में कोशिश करना पहले खुद करो ट्राई, अगर ना समझ में आया जो रूल्स मैंने समझाया, अगर ना समझ में आया थोड़ा और प्रैक्टिस चाहिए तो एक मेरे साथ वैसे खुद कर लो, फिर खुद करना शुरू करना ट्राई। तो देखो मैं अगर ये दूं कि सी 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 लगाया और यहाँ पे एक सी लगाया, ऐसा स्ट्रक्चर है, तो समझ जाओ क्या है, सब्स्टिट्यूएंट वाला है भाई। स-, एक ब्रांच में लगा, ब्रांच मतलब कोई ऐसे लगा दे ऐसे लगा दे, मतलब जो सीधी सीधी चेन मिल रही थी उसके नीचे लगा दिया, ऊपर लगा दिया, समझ जाओ सब्स्टिट्यूएंट वाला काम है। अ, पहला rule longest carbon carbon chain मिलाओ। अब देखो मैं चल के सकता हूँ, ऐसे चल सकता हूँ वन टू थ्री, या फिर ऐसे चल सकता हूँ वन टू थ्री, या फिर ऐसे चल सकता हूँ वन टू थ्री, तो तीनों में सेम ही है, कोई सी भी ले लो, ईजी पड़ता है, सीधी वाली चेन ही ले लो। और आपके सिलेबस में ज़्यादातर है ही जिसमें सीधी सीधी ही होती है सबसे लॉन्गेस्ट, ठीक है, आपके सिलेबस में यही है, लेकिन तब भी रूल को याद रखना है, ठीक है। ऐसा चल सकता था वन टू थ्री, ऐसे भी चल सकता था वन टू थ्री, और सीधे भी चल सकता था, तो सीधे चल लिया, ठीक है। इस, फिर दूसरा काम सब्स्टिट्यूएंट को पहचानो, अब यही बच गया तो यही सब्स्टिट्यूएंट है, ठीक है। फिर वैलेंसी पूरी करो हाइड्रोजन से। अब देखो वैलेंसी अब थोड़ी अब टिप पे होनी चाहिए वैलेंसी पूरी करना। एक वैलेंसी फिल है तो सी एच थ्री हो जाएगा, यहाँ तीन वैलेंसी फिल है तो सी एच हो जाएगा, यहाँ एक वैलेंसी फिल है तो यहाँ भी सी एच थ्री हो जाएगा, यहाँ एक वैलेंसी फिल है तो यहाँ भी एच थ्री हो जाएगा। अब खुद करो, एक वैलेंसी फिल तो एच थ्री लगा दो, तीन वैलेंसी फिल तो एक एच लगा दो, एक वैलेंसी फिल तो एच थ्री लगा दो, दो वैलेंसी फिल होगी तो एच टू लगा दो, यहाँ एक ही फिल है तो एच थ्री लगा दिया। अब ये तो बिल्कुल तुरंत होनी चाहिए, ठीक है। C H three, C H three हम सभी जानते हैं, इसको कहा जाता है मिथाइल।
इसको कहाँ कहा जाता है, मिथाइल। नेमिंग करो, फिर नेमिंग कहाँ से करोगे, जहाँ से सब्स्टिट्यूएंट पास पड़ रहा है। नेमिंग सबसे ध्यान में रखनी है, दो कॉर्नर से नेमिंग कर सकते हो, तो या तो इस कॉर्नर से या तो इस कॉर्नर से, वन टू थ्री ऐसे नेमिंग स्टार्ट कर सकते हो। नेमिंग कैसे करनी है, जहां सब्स्टिट्यूएंट सबसे पास पड़े। अब दोनों साइड से चेक कर लो सब्स्टिट्यूएंट कहाँ पे पड़ रहा है, यहाँ वन टू पे पड़ रहा है, यहाँ पे भी वन टू पे पड़ रहा है, तो दोनों जगह सेम ही पड़ रहा है, कहीं से भी कर लो। मैं यहाँ से कर लेता हूँ वन टू थ्री, समझ, समझे ना ये। देखो मैं यहाँ से करूंगा तो वन टू पे पड़ेगा, अगर मैं यहाँ से भी वन से शुरू करूँ तो वन टू पे पड़ेगा, तो दोनों जगह से टू पे ही पड़ रहा है, तो कहीं से भी कर सकते हो, ठीक है। अब इसका नाम लिखो, नाम में सबसे पहले सब्स्टिट्यूएंट लिखना होता है। सब्स्टिट्यूएंट देखो पहले कहाँ पे लगा है, टू पे लगा है, देखो ना टू पे सब्स्टिट्यूएंट लगा है, टू पे क्या है, सी एच, सी एच पे सब्स्टिट्यूएंट लगा है, तो टू पे क्या लगा है, नाम लिखो सब्स्टिट्यूएंट का मिथाइल, सभी जानते हैं मिथाइल। फिर लॉन्गेस्ट Carbon Carbon में चेन जो आपने बनाई है लॉन्गेस्ट Carbon Carbon की, उसमें कितने, आ, Carbon है, वन टू थ्री Carbon है। थ्री Carbon के लिए क्या है, प्रॉप, फिर सफिक्स लगाना होता है, सिंग-, सिंगल बॉन्ड है जगह तो सफिक्स लग जाएगा एन, तो नाम पड़ जाएगा टू मिथाइल प्रोपेन। ऐसे ऐसे नाम लिखे जाते हैं, ठीक है। अब तो क्लियर है, अब तो सारे रूल्स को एक बार कंप्रेस करके मैंने लिख दिया, ठीक है। हाइड्रोजन की वैलेंसी लगाने में मास्टरी होनी चाहिए, आ, पहचानना चाहिए लॉन्गेस्ट Carbon Carbon चेन। वैसे आपके सिलेबस में मोस्टली सीधी वाली ही होती है सबसे लॉन्गेस्ट, लेकिन तब भी पता होना चाहिए कि कैसे कैसे मैं चल सकता हूँ, तो कैसे कैसे लॉन्गेस्ट चेन बन सकती है, ठीक है। आओ एक एग्जांपल दूँ बढ़िया वाला, कर पाओगे? देखो कुछ भी बना सकते हो, कोई भी स्ट्रक्चर बना सकते हो, ठीक है। जैसे मैं ऐसे बना दूं, मैं स्ट्रक्चर ये वाला बना दूं, सी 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 सी, ये डरना नहीं है। अब देखो सबसे पहला रूल, पहले हाइड्रोजन की वैलेंसी फिल कर लो। देखो एच सिंगल बॉन्ड ही है तो एच थ्री लगेगा यहाँ पे, यहाँ दो, यहाँ देखो दो से नहीं, एक दो तीन वैलेंसी पूरी कर रहा तो खाली एच लगेगा, यहाँ सिर्फ एक ही पूरी कर रहा तो एच थ्री लगेगा। इसको देखो एक यहाँ से पूरी कर रहा है, एक यहाँ से, तो एच टू लगेगा। इसको भी देखो एक यहाँ से पूरी कर रहा है तो एच थ्री लगेगा। तो वैलेंसी लगा ली, वैलेंसी लगाने में मास्टरी होनी चाहिए, ठीक है। कंप्रेस फॉर्म में लिख दिया इसको। अब देखो लॉन्गेस्ट Carbon Carbon चेन ढूंढो, ठीक है। कैसे चल सकता हूँ मैं, देखो कैसे चल सकता हूँ, वन टू थ्री, ठीक है। एक तो सीधे, सबसे पहला सीधा वाले देख लो, सीधे में कितने, वन टू थ्री। अब मैं क्या चल सकता हूँ, एक बार ध्यान से देखो, मैं चल सकता हूँ वन टू थ्री फोर, यहां से चलूंगा तब भी सेम ही पड़ेगा, one two three four. Carbon कितने, Carbon, Carbon की लॉन्गेस्ट लॉन्गेस्ट Carbon चेन देखो सीधी में तो सिर्फ थ्री पड़ रहे हैं, लेकिन अगर मैं ऐसे मुड़ जाऊं, यहां मुड़ जाऊं, one carbon two carbon three carbon four carbon, मुड़ सकता हूं भाई, सब सिंगल बॉन्ड से कनेक्टेड है। अब यहां से यहां नहीं जा सकता क्योंकि ये दोनों Carbon किसी बॉन्ड से कनेक्टेड नहीं है, लेकिन जो जो कनेक्टेड है वहां तो मुड़ ही सकता हूं। जैसे वन टू थ्री फोर सब आपस में कनेक्टेड है, ऐसे यहाँ से वन टू थ्री फोर। तो काफ़ी काफ़ी बच्चे यहाँ गलती कर देते हैं कि वो उनको टीचर सिखाते हैं, कुछ टीचर्स होते हैं ऐसा कि बेटा हर बार सीधी वाली है लॉन्गेस्ट, लेकिन नहीं, गिनना है। अब देखो लॉन्गेस्ट क्या बन रही है, ये लॉन्गेस्ट बन रही है, ये देखो लॉन्गेस्ट है, ठीक है, लॉन्गेस्ट Carbon Carbon चेन पता चल गई। अब इसका खुद एक बार ट्राई मारो, नंबरिंग करो खुद, देखो आपसे होती है कि नहीं होती है, ठीक है। कुछ नहीं करनी नंबरिंग में। अब देखो जो बच गया उसको क्या मानना है, सब्स्टिट्यूएंट। अब देखो आपके पास ये चेन है, ये क्या बच गया, ये बच गया, तो इसको क्या मान लो, सब्स्टिट्यूएंट मान लो। ये सब्स्टिट्यूएंट है सी एच थ्री, हमें पता ही है मिथाइल होता है, तो मिथाइल है। अब नेमिंग कैसे करनी है, नेमिंग दो कॉर्नर से करनी होती है, एक ये वाला कॉर्नर है, एक ये वाला कॉर्नर है। आप यहाँ से भी नेमिंग कर सकते हो, यहाँ से भी नेमिंग कर सकते हो, ठीक है। नेमिंग मतलब नंबरिंग। नंबरिंग कैसे करनी है, जहां से सब्स्टिट्यूएंट पास पड़े। एक बार यहाँ से ट्राई करो, वन टू थ्री, थ्री पे सब्स्टिट्यूएंट जुड़ा ना, इस वाले पे सब्स्टिट्यूएंट जुड़ा है, तो वन टू थ्री, थ्री पे सब्स्टिट्यूएंट जुड़ा है। यहाँ से देखो एक बार, वन टू, टू पे सब्स्टिट्यूएंट जुड़ा है, तो ये वाला पास है। देखो खुद ही सोचो, वन टू थ्री इस पे जुड़ा है ना, ये तो जानते हो सी एच पे ये बॉन्ड बना के सब्स्टिट्यूएंट जुड़ा हुआ है। तो अगर मैं यहाँ से चलूँ, कॉर्नर से चलते वन टू थ्री पे सब्स्टिट्यूएंट जुड़ा है, नहीं, यहाँ से देखो वन टू पे ही जुड़ा है, तो यहाँ से पास पड़ रहा है, तो नेमिंग क्या हो जाएगी, वन टू थ्री फोर। नाम कैसे लिखोगे, नाम लिखने में सिंपल, जहां पे सब्स्टिट्यूएंट जुड़ा है और कौन सा सब्स्टिट्यूएंट जुड़ा है, टू पे सब्स्टिट्यूएंट जुड़ा है, टू पे क्या है, मिथाइल है। देखो टू पे सिंगल बॉन्ड बना के मिथाइल जुड़ा है, तो टू पे मिथाइल है, ठीक है, टू डैश मिथाइल। फिर कितने Carbon है लॉन्गेस्ट Carbon Carbon चेन में, one two three four, four carbon के लिए ब्यूट, हर जगह सिंगल बॉन्ड है तो एन, ठीक है। तो ये थोड़ा बढ़िया एग्जाम्पल था, ठीक है। जिन लोगों को बेसिक्स पता है, मतलब जो लोग रूल वूल जानते थे वो आए थे इस वीडियो को देखने, वो उनसे ये क्वेश्चन बनना चाहिए। वैसे नहीं बन पाया तो कोई नहीं, सीख लो। लॉन्गेस्ट Carbon Carbon चेन ढूंढनी होती है। और आ, आ, एक बात बस मुझे इस एग्जांपल से ये बात बतानी थी कि सीधी वाली चेन ही, मतलब स्ट्रेट चेन ही हमेशा लॉन्गेस्ट Carbon Carbon चेन नहीं होती है। समझ में आई बात कि नहीं आई, आ ही गई होगी। क्लियर। अब आओ एक और एग्जाम्पल, एक और एग्जाम्पल से एक नई चीज़ समझ में आएगी, ठीक है। तो थोड़ा आँख खोल के देखना, सो मत जाना। देखो एक नई चीज़ सिखाऊंगा इस वाले एग्जाम्पल से कि मान लो, मान लो ऐसा स्ट्रक्चर लगा है, ओहो, अब इस स्ट्रक्चर की कैसे करोगे। अब देखो पहली बात तो समझ लो ब्रांच है भाई, ऊपर नीचे लगा है तो ब्रांच है, इसका मतलब कोई ना कोई सब्स्टिट्यूएंट होगा इसमें। अब देखो सब्स्टिट्यूएंट ढूंढो कैसे, सबसे पहला रूल याद रखो, डरना नहीं, कोई भी स्ट्रक्चर दिखे डरो मत। सबसे पहला लॉन्गेस्ट Carbon Carbon चेन ढूंढो कि भैया मैं कैसे चलूं तो मुझे लॉन्गेस्ट मिल जाए। अब देखो यहाँ बहुत प्रकार से चल सकते हो, या तो पहली तो सबसे सीधी चल सकते हो, इसमें कितने मिल रहे हैं, तीन Carbon, एक बार लिख लो, तीन Carbon मिल रहे हैं एक में। अब देखो इससे चलो, ऐसे चलो वन टू थ्री ऐसे चल सकते हो। अब यहाँ से तो कहीं चल नहीं सकते, ठीक है, वन टू थ्री ऐसे चल सकते हो, एक ऐसी, तो इसमें भी थ्री मिल रहे हैं, ठीक है। एक ऐसे चल सकते हो, देखो वन टू ऊपर चल सकते हो तो वन टू थ्री, इसमें भी थ्री मिल रहे हैं। या तो फिर ऐसे चल सकते हो वन टू थ्री, इसमें भी थ्री मिल रहे हैं, ठीक है। या तो ऐसे चल लो वन टू थ्री, ऐसे चल सकते हो, चार प्रकार से ही चल सकते हो, ठीक है। थ्री, इसमें भी थ्री मिल रहे हैं, चार पांच प्रकार हैं उसमें चल सकते हो।
इसमें भी थ्री मिल रहे हैं, तो हर जगह थ्री थ्री मिल रहे हैं, कोई सी भी ले लो। अब जब हर जगह सेम मिलता है ना तो कोशिश करा करो सीधी वाली ले लिया करो, क्योंकि वो ईजी पड़ती थोड़ी, सीधी वाली ले लिया करो, ठीक है। वैसे तो कोई भी ले सकते हो, आपकी मर्जी, लेकिन थोड़ा ईजी सा लगता है कि सीधी वाली ले लो। अगर हर जगह सेम है तो, मतलब हर जगह से चलने पे अगर सेम ही Carbon मिल रहा है, सेम चेन मिल रही है, सेम लॉन्गेस्ट चेन है, तो सीधी वाली ले लो, ईजी पड़ता है, ठीक है। अब वैलेंसी पूरी कर लो, एक वैलेंसी फिल है तो H three, one two three सारी फिल है, एक वैलेंसी फिल है तो एच थ्री, ठीक है। ये नेमिंग भी जानते ही होगे, इसके देखो सारी फिल है, वन टू थ्री फोर सब फिल है इसकी, ठीक है। फिर सेकेंड थर्ड रूल क्या आता है, थर्ड रूल आता है सब्स्टिट्यूएंट पहचानना। अब जो बच गया वो सब्स्टिट्यूएंट, ये भी बच गया, ये भी बच गया। अब इसकी वैलेंसी पूरी करो, एक Carbon, एक वैलेंसी फिल है तो एच थ्री, इसकी भी एक ही वैलेंसी फिल है तो एच थ्री, इसको भी कहा जाएगा मिथाइल, इसको भी कहा जाएगा मिथाइल, ठीक है। इतना क्लियर है? क्लियर है, क्लियर है तो देखो अब कहा जाता है नंबरिंग कैसे करें, नंबरिंग कैसे करें, कर लो, कर सकते हो तो कर लो, ठीक है। खुद हमेशा ट्राई मारा करो अगर बेसिक क्लियर है तो, अगर बेसिक नहीं क्लियर है, क्योंकि मैं यहाँ पे कुछ नई चीज़ सिखाना चाह रहा हूँ आपको कि जब अगर दो सब्स्टिट्यूएंट जुड़े होते हैं तो कैसे करते हैं नेमिंग, ठीक है। अब देखो नंबरिंग करनी है, नंबरिंग दो काउंटर से शुरू होती है लॉन्गेस्ट Carbon Carbon चेन के, या तो मैं यहाँ से शुरू कर सकता हूँ, यहाँ से शुरू करता हूँ। करनी कहाँ से चाहिए, जहाँ से सब्स्टिट्यूएंट पास पड़े। तो देखो वन टू, यहाँ पे भी टू पे ही सब्स्टिट्यूएंट पड़ रहा है, यहाँ से अगर चलूँ वन टू, टू पे ही सब्स्टिट्यूएंट पड़ रहा है, तो दोनों अगर सेम है तो कोई सी भी ले लो, ये वाली भी ले सकते हो, और अगर यहाँ से चलो ऐसे चलो वन टू थ्री तो वो भी सही है, ठीक है। तो वन टू थ्री, अब टू पे देखो दो सब्स्टिट्यूएंट है, मेरी बात सुनो, टू पे दो सब्स्टिट्यूएंट है तो घबराना नहीं है। बस देखो सबसे पहले नेमिंग कैसे करते हैं, सब्स्टिट्यूएंट का नाम लिखते हैं। सब्स्टिट्यूएंट कहाँ है, टू पे है, और एक और भी दूसरा वाला भी कॉमा टू पे है, तो जब दो जगह होते हैं तो कॉमा लगा के नंबर लिखते हैं। अगर सेम सब्स्टिट्यूट, देखो सेम है, ये भी मिथाइल, ये भी मिथाइल, ठीक है, कहाँ पे है, ये वाला भी टू पे, ये वाला भी टू पे, तो कैसे लिखेंगे two comma two di methyl, क्या लिखेंगे डाई मिथाइल। डाई क्यों लिखा, क्योंकि दो मिथाइल है। सबसे पहली बात कहाँ पे, एक टू पे है, दूसरा भी टू पे, तो two comma two dash di methyl, क्योंकि दो बार मिथाइल है, मतलब दो मिथाइल लगे तो क्या लिखेंगे डाई मिथाइल, अगर तीन मिथाइल लिखेंगे तो ट्राई मिथाइल, ऐसे लिखा जाता है, ठीक है, डाई मिथाइल। उसके बाद कुछ नहीं, स्ट्रेट चेन में कितने Carbon, तीन, तो प्रॉप और सिंगल बॉन्ड तो एन, बस नेमिंग कर लिया आपने, सिंपल। बात सम, बातें समझ में आ रही है। आओ दो चार और मतलब थोड़े से और एग्जाम्पल करेंगे ऐसे टाइप्स के तो और समझ में आ जाएगा, ठीक है। घबराना नहीं है, बस देखना है कहाँ से कोई भी, मैं कोई भी स्ट्रक्चर दे सकता हूँ। जैसे देखो मैं अभी मुझे नहीं पता कि मैं क्या देने वाला हूँ, मैं कोई भी बना दूंगा जिसमें दो बार कोई भी चीज़ लगा दूंगा। मैं ऐसे लगा दूँ, देखो सी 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 सी, इतना लगा लिया, एक यहाँ पे लगा लिया, एक यहाँ पे लगा लिया। अब इसकी नेमिंग करो, घबराओ मत, कुछ भी कर सकता हूँ। सबसे पहला काम कर लिया करो, वैलेंसी फिल कर लिया करो। इस Carbon की सिर्फ एक ही फिल है तो एच थ्री, इस Carbon की वन टू थ्री फिल है तो एच, इस वाले Carbon की वन तो एच थ्री, इस वाले Carbon की देखो वन टू तो एच टू, इस वाले Carbon की वन टू थ्री तो एच, इस वाले Carbon की वन तो एच थ्री, और इस वाले Carbon की भी वन तो एच थ्री। वैलेंसी हो गई फिल, ठीक है, कंडेंस स्ट्रक्चर मिल गया आपको। स-, फिर काम, अ, फिर काम क्या करना होता है, लॉन्गेस्ट Carbon Carbon चेन है। यहाँ तो देख के ही लग रहा है सबसे लॉन्गेस्ट यही है भाई, इतनी बड़ी बना दी, सबसे लॉन्गेस्ट यही होगी, लेकिन फिर भी एक बार चेक कर लो कैसे चल सकता हूँ। वन टू थ्री फोर फाइव, इसमें फाइव मिल रहे हैं, और क्या चल सकता हूँ, वन टू थ्री यही चल सकता हूँ, यहाँ से यहाँ तो जा नहीं सकता, ये किसी बॉन्ड से कनेक्टेड नहीं है, तो वन टू थ्री, ठीक है। और कैसे चल सकता हूँ, वन टू थ्री या वन टू थ्री फोर फाइव, भाई ऐसे भी चल सकता हूँ, यहाँ से शुरू करूँ तो वन टू थ्री फोर फाइव, ठीक है, इस वाले से चलूँ तो वन टू थ्री फोर फाइव, तो लॉन्गेस्ट फाइव ही मिल रही है। अगर यहाँ से चलोगे तो वन टू थ्री फोर फाइव ही मिल रही है, यहाँ से चलोगे तो अभी वन टू थ्री फोर फाइव ही मिल रही है। तो कोशिश करो लॉन्गेस्ट वाली को ले लो, लॉन्गेस्ट वाली में भी फाइव ही है तो लॉन्गेस्ट वाली को ले लो, इसमें है फाइव, ठीक है। फिर क्या करना होता है, नंबरिंग करनी होती है। अब नंबरिंग कैसे करें, दोनों तरफ जो बच गया उसको क्या कहा जाता है, Substituent. इसका नाम सी एच थ्री है तो मिथाइल, इसका नाम सी एच थ्री है तो मिथाइल, ठीक है। अब देखो नंबरिंग करो, नंबरिंग लॉन्गेस्ट Carbon चेन की दो कॉर्नर्स होती है, यहाँ से कर सकते हो, यहाँ से कर सकते हो। अब देखो, अब बात समझो, अगर मैं यहाँ से शुरू करूँ तो देखो वन टू, ये तो एक Substituent टू पे मिल रहा है, ठीक है, थ्री फोर, एक Substituent फोर पे मिल रहा है, ठीक है। ये इस वा-, अगर इस साइड से शुरू करूँ एक टू पे मिल रहा है, एक फोर पे मिल रहा है। अगर यहाँ से शुरू करूँ देखो वन टू, एक टू पे मिल रहा है, कॉमा थ्री फोर, फोर पे मिल रहा है, तो बस इसका मतलब दोनों जगह से सेम है, ठीक है। बात समझो, देखो इस साइड से शुरू करो तो एक टू पे मिल रहा है, एक फोर पे मिल रहा है, इस वाली साइड से भी शुरू करोगे तो एक टू पे मिल रहा है, एक फोर पे मिल रहा है, दोनों सेम है। मैं ये वाली ले लेता हूँ, मैं ऐसे चलता हूँ, देखो वन टू थ्री फोर फाइव, ठीक है, क्लियर। अब नेमिंग, अ, नंबरिंग कर ली, फिर Substituent कहाँ, फिर ने-, नेमिंग कैसे करते हैं, Substituent का नाम लिखते हैं सबसे पहले। अब देखो Substituent कहाँ कहाँ है, दोनों मिथाइल है, ठीक है, दोनों जगह मिथाइल है, लेकिन नंबर्स अलग हैं, एक टू पे है कॉमा एक फोर पे है, ऐसा लिखा जाता है। जैसे एक टू पे है कॉमा एक फोर पे है, क्या है, डाई मिथाइल कहा जाता है इसे, डाई मिथाइल, ठीक है। टू कॉमा फोर, टू पे है कॉमा फोर पे है, दो बार मिथाइल है तो डाई मिथाइल। फिर proper longest carbon carbon chain में कितने Carbon, फाइव, तो फाइव के लिए क्या यूज करते हैं, पेंट, हर जगह सिंगल बॉन्ड है तो एन, ठीक है। तो मेरे ख्याल से काफ़ी प्रैक्टिस मैंने करवा दी आपको, ठीक है। एक आप होमवर्क ले लो, खुद ही करो ये ट्राई।
ठीक है, एक खुद करो ट्राई, पता नहीं आपसे हो कि ना हो, अगर होगा तो वेल एंड गुड, नहीं हुआ तब भी कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। फिर मैं थोड़े और करवाता हूँ जिसमें और कोई नई चीज़ सिखाऊंगा। एक बार ये खुद ट्राई कर लो आप कि ऐसे दे दूँ, ठीक है, ऐसे दे दूँ, ऐसे दे दूँ, ठीक है। इसको आप एक बार खुद ट्राई करो, हाइड्रोजन की वैलेंसी फुल करो, लॉन्गेस्ट Carbon Carbon चेन चुनो, सब्स्टिट्यूएंट चुनो, देखो क्या होता है। इसको करो, ठीक है, अब करो, क्योंकि इसमें तो कोई सब्स्टिट्यूएंट नहीं बच रहा था, ऐसे चलोगे सिंपल यही पूरी चेन बन रही थी, ठीक है। ऐसे करो, इसको करो सॉल्व, अभी थोड़ा ब्रांच्ड है, ठीक है। क्यों नहीं बच रहा था खुद देखो, सोचो ना, आप ऐसे आओगे ऐसे पूरा आ जाओगे तो ये तो पूरी चेन होगी, नॉर्मल बन गया। अगर मान लो ये नहीं होता, देखो चीज़ें समझो, ये नहीं होता, जरूरी थोड़ी ना है कि मैंने कोई लगा दिया तो ये, अ, सब्स्टिट्यूएंट ही पड़ गया। अब देखो मैं ऐसे चेन करूंगा, ऐसे पूरी, भाई सब एक ही में तो जुड़ रहा, तो ऐसे पूरी है, अभी तो नॉर्मल है, इसमें कोई सब्स्टिट्यूएंट बच ही नहीं रहा, तो नॉर्मल नाम पड़ेगा इसका one two three four five six, six के लिए हेक्स और सिंगल बॉन्ड एन, हेक्सेन नाम था इसका, लेकिन मैंने यहाँ पे भी एक लगा लिया। अब इसको सॉल्व करो, ठीक है। अब ये थोड़ा सब्स्टिट्यूएंट वाले केस में आ जाएगा, इसको खुद सॉल्व कर सकते हो, कर लो, कुछ नहीं, बस लॉन्गेस्ट Carbon Carbon चेन ढूंढो एक बार, नंबरिंग करो, सब्स्टिट्यूएंट का नाम लिखो, नंबरिंग वहां से करो जहां से सब्स्टिट्यूएंट पास पड़ रहा हो, फिर नाम लिख दो, एक ही सब्स्टिट्यूएंट इसलिए लगाया है, ठीक है। दो लगे होते हैं तो कुछ नहीं, एक जहां पे मैंने बता दिया two comma four di methyl ऐसे ऐसे कर सकते हो नाम, ठीक है, काफी क्लियर होगी चीज़ें, ठीक है। इसका एक बार खुद ट्राई करो, खुद इसको ट्राई करो, अगर ना हो तो कमेंट में लिखना, अगर हो जाए तब भी कमेंट में लिखना, ताकि मुझे पता चल जाए कि आपके हिसाब से हो गया। मैंने बहुत अच्छे से समझा दिए, लेकिन अब इस सब्स्टिट्यूएंट वाले पार्ट से थोड़ी और बातें बनती हैं, ठीक है। थोड़ा डबल बॉन्ड ट्रिपल बॉन्ड अगर कोने पे ना लगा हो तो कहाँ पे लगा हो वो मैं अभी आपको सिखाऊंगा, ठीक है। तो देखो ये लिख लिया ना, नोट कर लिया, पीछे जाके नोट कर सकते हो, मैंने अभी मिटा दिया है। अब मैं सिखाने वाला हूँ कि अगर डबल बॉन्ड ट्रिपल बॉन्ड, जैसे हमने पढ़ा क्या था, हमने ऐसे पढ़ा था C C triple bond C, सबसे कोने पे लगता था, तो नम-, अ, यहीं से इसको प्रॉपर नाम लिख देते थे। क्या नाम पड़ता था इसका, तीन Carbon तो प्रॉप और ट्रिपल बॉन्ड तो आइन, तो नाम इसका प्रॉपर प्रोपाइन पड़ जाता था। लेकिन मान लो, मान लो, मान लो मैं ट्रिपल बॉन्ड यहाँ लगा दूं, ऐसे कर दूं। अब ट्रिपल बॉन्ड कोने पे नहीं लगा है, देखो बीच में लगा है। अब इसका नाम कैसे करोगे, पहली बात तो हाइड्रोजन की वैलेंसी फिल करो, यहाँ एच थ्री आएगा, यहाँ ये पूरा है, यहाँ ये भी पूरा है, यहाँ एच थ्री आएगा, ठीक है। ये हो गया इसका हाइड्रोजन। अब समझ रहे हो ना हाइड्रोजन की वैलेंसी, ये एक, एक जगह इसने वैलेंसी फिल करके तीन हाइड्रोजन में तो एच थ्री, इसका देखो वन टू थ्री वन चारों फिल है, इसका देखो वन टू थ्री वन चारों फिल है, इसका देखो सिर्फ एक ही फिल है तो एच थ्री लगा दिया, ठीक है। अब देखो अब इसमें नंबरिंग कहाँ से करी जाती है, जहां से डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड पास पड़े। अगर बीच में होता है तो जहां से डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड पास पड़े। अब देखो अगर मैं इस साइड से करूं तो वन टू, टू पे पड़ रहा है, देखो टू से शुरू हो रहा है ना, टू पे पड़ रहा है। अगर मैं यहाँ से करूँ तो वन टू, यहाँ से भी टू पे ही पड़ रहा है, तो कहीं से भी कर लो। मैं यहाँ से करता हूँ, देखो वन टू थ्री फोर, कोई सब्स्टिट्यूएंट तो है नहीं, फोर है तो फोर के लिए क्या लिखा जाता था, ब्यूट, ठीक है। अब देखो, अब देखो यहाँ डैश लगाओ, अब देखो कहाँ पे ट्रिपल बॉन्ड है, देखो टू पे है, यहाँ अब थ्री पे नहीं है, थ्री पे नहीं है, यहाँ से शुरू हो रहा है ना डबल बॉन्ड, यहाँ से ट्रिपल बॉन्ड यहाँ से थोड़ी ना शुरू हो रहा है, इस वाले Carbon से शुरू हो रहा है क्योंकि यहाँ से नंबरिंग कर रहे हैं, तो वन टू, टू से डबल बॉन्ड शुरू हो रहा है, यानी टू पे क्या है, आइन है, आइन ही तो यूज करते हैं ट्रिपल बॉन्ड के लिए, यहाँ पे टू पे आइन है। बात समझ में आई? सिंपल। अगर कोई सब्स्टिट्यूएंट सब्स्टिट्यूएंट का केस ना हो तो वहां से देखो जहां से बॉन्ड पास पड़ रहा हो ट्रिपल बॉन्ड, देखो दोनों जगह सेम पड़ रहा था तो मैंने यहाँ से ले लिया। ब्यूट है, चार Carbon है तो ब्यूट है, कोई सब्स्टिट्यूएंट है नहीं तो कोई झंझट नहीं है, सिंपल ब्यूट लिखा। टू पे शुरू हो रहा है, टू पे क्या है, ट्रिपल बॉन्ड, ट्रिपल बॉन्ड के लिए क्या यूज करते हैं, आइन, तो ब्यूट टू पे क्या है, आइन है, ऐसे इसकी नेमिंग करी जाती है, ठीक है। अभी और समझाता हूँ, चिंता मत करो, और क्लियर होगा। फिर एक दो सवाल ऐसे भी दे दूंगा जिसमें डबल बॉन्ड भी होगा, सब्स्टिट्यूएंट भी होगा, उसको करने में और मजा आएगा, ठीक है। आपके ज़्यादा सिलेबस में नहीं है ये सारी चीज़ें, लेकिन ये थोड़ी थोड़ी चीज़ें पता होनी चाहिए, ठीक है। जैसे आपके सिलेबस बहुत ईजी सा है अभी, जिसमें सिर्फ मिथाइल ही यूज़ हो रहा होगा कहीं पे, ठीक है, सिर्फ सिंगल बॉन्ड के साथ ही लगा होगा सब्स्टिट्यूएंट। कभी आपको जो मैं अभी करवाने वाला हूँ ना, डबल बॉन्ड ट्रिपल बॉन्ड के साथ सब्स्टिट्यूएंट नहीं लगा होगा, वहाँ सिर्फ सिंगल बॉन्ड के साथ ही सब्स्टिट्यूएंट लगा होगा, ठीक है। क्योंकि डबल बॉन्ड ट्रिपल बॉन्ड के बाद साथ जब सब्स्टिट्यूएंट लगाया जाता है तो थोड़ी और स्पेशल रूलिंग हो जाती है। मैं सोच रहा हूँ शायद वो ना भी पढ़ाऊँ क्योंकि फायदा आपका है नहीं, हायर क्लासेस में आप वो पढ़ेंगे, ठीक है। लेकिन अभी फिलहाल ये समझना जरूरी है कि जब अगर ट्रिपल बॉन्ड डबल बॉन्ड कोने के बजाय कहीं बीच में लगाया होता है तो कैसे डील करते हैं भाई, क्या नाम लिखते हैं उसका, ठीक है। ये आपके सिलेबस में है, ये मत सोचना सिलेबस में नहीं है, ठीक है। देखो ऐसे जैसे मैं करूँ कि यहाँ सी लिखूँ, पहले सिंपल वाला लेता हूँ, यहाँ डबल बॉन्ड लगाऊँ, यहाँ इसका नेम कैसे लिखते हो, तीन ही Carbon है तो क्या लिखते थे, प्रॉप, ठीक है। कोने में ही डबल बॉन्ड लगा है तो क्या लिख देते थे, ईन, भाई डबल बॉन्ड के लिए ईन ही तो यूज होता है, तो नाम पड़ जाता प्रोपीन। अब अगर मैं यहाँ एक और Carbon लगा लूँ, अब इसका नाम क्या पड़ जाएगा मुझे आप ये बताओ, ठीक है। खुद ट्राई करो एक बार। मैंने क्या बताया, जहां पे भी बॉन्ड हो नंबरिंग वहां से करो जहां से बॉन्ड पाँच पड़ रहा हो। अब देखो वन टू थ्री फोर, अगर देखो लॉन्गेस्ट Carbon Carbon चेन तो भाई यही है, कोई सब्स्टिट्यूएंट का झंझट ही नहीं है, तो वन टू थ्री फोर यहाँ से शुरू कर सकते थे, तो नंबरिंग बढ़ती वन टू थ्री फोर। अब देखो मैं यहाँ से भी शुरू कर सकता हूँ, वन टू थ्री फोर, ये भी कर सकता हूँ वन टू थ्री फोर। अब देखो यहाँ से शुरू करने पे भी टू से ही शुरू हो रहा था डबल बॉन्ड, यहाँ से करने पे भी टू से ही शुरू हो रहा है। भाई लोएस्ट नंबर देते हैं डबल बॉन्ड को, अगर यहाँ से करते तो ये मत समझना थ्री पे डबल बॉन्ड है, वन टू, टू से डबल बॉन्ड देखो शुरू हो गया तो टू पे ही माना जाएगा। अब यहाँ से चलो वन टू, टू से देखो डबल बॉन्ड शुरू हो गया, भाई ऐसे चल रहे हो तो लोएस्ट लोकेंट दो, टू पे डबल बॉन्ड शुरू हो गया। देखो ना ऐसा अगर चल रहे हो तो जैसे वन पे आए इस वाले Carbon पे आए वैसे ही डबल बॉन्ड शुरू हो गया, तो इस वाले को देंगे। टू पे यहाँ पे भी डबल बॉन्ड लगाया, टू पे यहाँ पे भी डबल बॉन्ड लगाया, यानी दोनों सेम है। तो कोई भी एक नंबरिंग ले लो, चलो मैं ऊपर वाली ले लेता हूँ, ठीक है, दोनों सेम है, कोई भी एक ले सकते हो। ऊपर वाली भी से, से, सेम आंसर आएगा, नीचे वाले से भी सेम आंसर आएगा, वन टू थ्री फोर। अब देखो नाम कैसे पड़ेगा इसका, सबसे पहले तो कितने Carbon, ब्यूट, सब्स्टिट्यूएंट का कोई झंझट ही नहीं है तो ब्यूट, ठीक है। कहाँ पे है डबल बॉन्ड, टू पे है, अरे भाई टू से तो शुरू हो रहा है तो टू पे है डबल बॉन्ड, डबल बॉन्ड के लिए क्या यूज करते हैं, ईन, तो क्या नाम पड़ गया, ब्यूट टू ईन। एक और एग्जांपल लेते हैं और समझ में आ जाएगा, ठीक है, एक और एग्जांपल लेते हैं। ओके, अगर मैं एग्जांपल लूँ, ये लूँ मैं, चलो ठीक है। अब ये वाला एक बार खुद ट्राई करो, ये वाला एक बार खुद ट्राई करिए आप लोग, देखते हैं आपसे होता है कि नहीं होता है। सी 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 सी, तो देखो खुद एक बार कर लो इसे क्योंकि अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। देखो अब देखो कोई सब्स्टिट्यूएंट का झंझट है नहीं, सीधी सीधी चेन है, नंबरिंग करना है। अब देखो नंबरिंग का मैंने क्या बताया, जहां से डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड पास पड़ रहा हो, जहां से डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड पास पड़ रहा हो वहां से नंबरिंग कर सकते हैं। अब नंबरिंग दो जगह से कर सकते हैं, या तो मैं यहां से शुरू करूं या तो मैं यहां से शुरू करूं। तो मैं काम करता हूं यहां से शुरू करता हूं, ठीक है, एक बार करता हूँ यहाँ से शुरू करता हूँ, भाई दोनों कोनों से कर सकते हैं। तो यहाँ से शुरू करो तो वन टू थ्री फोर फाइव, अगर यहाँ से शुरू करो तो देखो थ्री पे पड़ रहा है डबल बॉन्ड, थ्री पे पड़ रहा है। अब दूसरा काम कर सकता हूँ, इस वाले कॉर्नर से शुरू करता हूँ तो वन टू थ्री फोर फाइव। अब इस वाले से देखो तो टू पे ही डबल बॉन्ड शुरू हो जा रहा है, यहाँ पे थ्री पे आने के बाद डबल बॉन्ड शुरू हो रहा है, यहाँ पे टू पे आने के बाद डबल बॉन्ड शुरू हो जा रहा है, यानी टू पे डबल बॉन्ड बढ़ रहा है, यानी उस वाली नंबरिंग में ऊपर वाली में टू पे डबल बॉन्ड बन रहा है। तो हम इसको मानेंगे क्योंकि सबसे जहां से पास पड़ता हो, जिस जगह से पास पड़ता हो डबल बॉन्ड उस वाली नंबरिंग को लेते हैं। तो यहाँ से टू पे पड़ रहा था, यहाँ से थ्री पे, तो ये वाली कैंसिल हो जाएगी, पास वाली को लिया जाएगा जिस पे टू पे पड़ रहा हो, ठीक है। तो ये वाली हटा सकते हो आप, ठीक है। समझ में आ गया ना नंबरिंग कहाँ से करनी है, जैसे सब्स्टिट्यूएंट की नंबरिंग कहाँ से करनी होती है, जहां से सब्स्टिट्यूएंट ना पास पड़ रहा हो। वैसे ही रूल डबल बॉन्ड वाले में भी, जैसे जहां से डबल या ट्रिपल बॉन्ड पास पड़ रहा हो वहीं से नंबरिंग ले लो। तो क्या नाम पड़ जाएगा इसका, फाइव Carbon, फाइव Carbon के लिए पेंट, कोई सब्स्टिट्यूएंट का झंझट ही नहीं है, पेंट है, ठीक है। कहाँ पे डबल बॉन्ड है, टू पे डबल बॉन्ड है, तो टू पे ईन, डबल बॉन्ड के लिए ईन यूज करते हैं। और, और सिंगल, ट्रिपल बॉन्ड के लिए आइन यूज करते हैं। देखो पेंट फाइव Carbon, कहाँ पे डबल बॉन्ड है, यहाँ से शुरू करोगे तो टू से ही डबल बॉन्ड शुरू हो रहा है, यानी टू पे ही डबल बॉन्ड है, टू पे इन है। थ्री मत लिखना, शुरू कहाँ से हो रहा है, पास वाला नंबर कौन सा है, टू है। लोएस्ट लोकेंट देते हैं थ्री, कुछ लोग ये लेकर आते हैं तो थ्री पे भी तो डबल बॉन्ड ही है, नहीं, कहाँ से पास से शुरू हो रहा है, सबसे कम नंबर से कौन से शुरू हो रहा है, टू से ही शुरू हो जा रहा है, तो टू पे इन, तो पेंट टू डबल बॉन्ड तो इन, ठीक है। काफ़ी प्रैक्टिस करवा दी है, एक होमवर्क भी लेते जाओ, ठीक है। बस इतना ही है आपके सिलेबस में। अब आप नेमिंग में अगर आपने ये जितने भी अभी वीडियो लेक्चर्स आए हैं, अगर आपने ये यहाँ एंड तक अच्छे से कर लिए नेमिंग, मतलब आप नेमिंग में बिल्कुल परफेक्ट होंगे, बिल्कुल मास्टर हो गए हैं, ठीक है। एक और ले जाओ, ठीक है, इसमें शायद आप फंस जाओ, लेकिन मेरा ऐसा मानना है कि नहीं फंसोगे, ठीक है, क्योंकि मैं आपको हिंट दे दूंगा। मैंने क्या करा, इसमें ट्रिपल बॉन्ड भी लगा दिया, इसमें डबल बॉन्ड भी लगा दिया, वैसे तो ये आपके सिलेबस में है नहीं, ठीक है, लेकिन मैं चाहता हूँ आप नॉलेज ले लो, ठीक है। डबल बॉन्ड भी लगा दिया, ट्रिपल बॉन्ड भी लगा दिया। अब कुछ लोग सोच रहे होंगे कि डबल बॉन्ड और ट्रिपल बॉन्ड में स्ट्रॉन्गर कौन सा है, कि क्या पता ट्रिपल बॉन्ड लग रहा है ना बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है तो ट्रिपल बॉन्ड को ज़्यादा वैल्यू दी है, तो जहाँ से ट्रिपल बॉन्ड पास पड़ रहा है वहाँ से हम नंबरिंग शुरू करेंगे। या कुछ लोग सोच रहे होंगे डबल बॉन्ड ज़्यादा स्ट्रॉन्गर है तो जहाँ से डबल बॉन्ड पास पड़ रहा होगा वहाँ से नंबरिंग शुरू करेंगे। ऐसा नहीं होता। डबल बॉन्ड और डबल बॉन्ड और ट्रिपल बॉन्ड की जो प्रायोरिटी होती है, प्रायोरिटी मतलब डबल और बॉन्ड और ट्रिपल बॉन्ड में कोई स्ट्रॉन्ग नहीं है, दोनों सेम है। क्या है, दोनों सेम। तो जोन सा भी बॉन्ड पास पड़ रहा हो, देखो दो हिंट और दे दूं, दो साइड से नंबरिंग कर सकते हो, यहां से भी नंबरिंग कर सकते हो, यहां से भी नंबरिंग कर सकते हो, ठीक है। अब देख लो किस साइड की नंबरिंग से कोई भी बॉन्ड, ट्रिपल बॉन्ड हो चाहे डबल बॉन्ड, कौन सी साइड से नंबरिंग से वो पास पड़ रहा है, जहां से पास पड़ रहा होगा वहां से वो जीत जाएगा, ठीक है। मैं इसको अगले लेक्चर में वैसे करवाऊंगा, लेकिन मैं चाहता हूँ खुद ट्राई करो। प्रायोरिटी सेम है, ऐसा कुछ नहीं कि ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है कम स्ट्रॉन्ग है, ठीक है। दो साइड से शुरू कर सकते हो, जहां से बिल्कुल पास पड़ रहा हो वहीं से नंबरिंग कर लो, नाम लिख दो, ठीक है, बस खत्म। मैं अगले लेक्चर में इसे समझा दूंगा, लेकिन ये आपके लिए अभी फिलहाल प्यारा सा होमवर्क है, ठीक है, तुरंत कर लोगे अब तो ईजी हो गया, ठीक है। दोनों की प्रायोरिटी सेम है, यहाँ से भी शुरू कर सकते हो, यहाँ से भी, जहाँ से जल्दी, जहाँ से मैं बार बार इसको बता रहा हूँ, जहाँ से पास पड़े वहीं से शुरू कर दो, ठीक है, यहीं से पास है वैसे ट्राई कर लो, ठीक है, एक बार ट्राई कर लो। आओ, जो पिछले लेक्चर में एक होमवर्क दिया था, ये ये क्या है, साइक्लो कंपाउंड्स, ठीक है, ये होमवर्क दिया था, ठीक है। मैंने बोला था इसका नाम लिखो, काफ़ी बच्चों ने लिख दिया होगा। बस इसकी हाइड्रोजन की वैलेंसी पूरी कर लो। देखो दो वैलेंसी फिल है, ये वैलेंसी कहते हैं, ये सिंगल बॉन्ड है ये, है ना, ये कोई बड़ा सा ट्रायंगल नहीं है ये, और ये सिंगल बॉन्ड से जुड़े हैं, ये और ये सिंगल बॉन्ड से जुड़े हैं, ये और ये डबल बॉन्ड से। अगर मैं ऐसे लिख दूं तो ये और ये आप डबल बॉन्ड से जुड़े हैं, लेकिन नहीं, डबल बॉन्ड वाला साइकिल अभी मत करो, ये सिंगल बॉन्ड से जुड़े हैं। क्या होगी नेमिंग? सी सी सी, ठीक है, C C C C C C, H two आएगा यहाँ कि नहीं आएगा, खुद सोच के बताओ। इस वाले Carbon ने यहाँ सिंगल बॉन्ड बना रखा है, यहाँ मतलब दो वैलेंसी फिल है, दो बची तो दो को हाइड्रोजन से फिल कर दिया। ऐसे इस वाले Carbon ने देखो यहाँ से दो, यहाँ से दो, तो एच टू यहाँ भी आएगा। इस वाले Carbon को देखो एक वैलेंसी यहाँ, एक वैलेंसी यहाँ, दो वैलेंसी फिल है तो दो बची, एच टू आएगा। मैंने बोला था इसका फॉर्मूला भी लिखो और नाम भी लिखो। फॉर्मूला तो सिंपल, अब एक दो तीन Carbon तो सी थ्री, कितने हाइड्रोजन टू फोर सिक्स, तो एच सिक्स, ठीक है। नाम कैसे लिखते हैं साइक्लो का? नाम लिखते हैं सबसे पहले साइक्लो लिखते हैं, सबसे पहले क्या लिखते हैं साइक्लो, सबसे पहले क्या लिखा जाता है साइक्लो, उसके बाद क्या लिखा जाता है जो भी है, जैसे साइक्लो है तीन है तो तीन का क्या लिखा जाता है प्रोपेन। अरे भाई तीन Carbon है ना इसमें, सी थ्री है तो सी थ्री के लिए प्रॉप, सिंगल बॉन्ड है तो एन, नाम पड़ गया। बस साइक्लिक स्ट्रक्चर जब होते हैं तो एक वर्ड और आ जाता है साइक्लो, बाकी नेमिंग बिल्कुल सेम रहती है, ठीक है, साइक्लोप्रोपेन। ये पिछला होमवर्क था, ठीक है। तो यहाँ ये लेक्चर भी एंड होता है, नेमिंग कंप्लीटेड, ठीक है। जितनी नेमिंग आपके लिए सिलेबस में थी, मैंने सिलेबस से थोड़ा एक्स्ट्रा भी पढ़ा दिया आपके नॉलेज के लिए, ठीक है। बहुत अच्छे से प्रैक्टिस भी करवाई, खुद प्रैक्टिस करते रहिए। अब कोई डाउट होगा तो कहीं भी मुझसे पूछ सकते हैं, कहीं से भी पूछ सकते हैं, इंस्टाग्राम पे पूछ सकते हैं, यहाँ यूट्यूब की कमेंट में पूछ सकते हैं। खुद क्वेश्चन प्रैक्टिस करते रहिए, जितने एनसीईआरटी बुक में सारे क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लें, ठीक है। अगर उसमें से कुछ ना बने तो मुझसे पूछ लेना कि भैया एनसीईआरटी के इस पेज पे ये क्वेश्चन है जो नहीं बना, मैं बनवा दूंगा यहाँ पे, ठीक है। तो खुद प्रैक्टिस करते रहें, बस थ्योरी याद रखें, नोट्स अच्छे से बनाते चलें, ठीक है। प्रैक्टिस मैंने अच्छी अमाउंट में करवा दी है। तो अगला लेक्चर होगा आइसोमर्स के ऊपर, सबसे इंपॉर्टेंट जो एनसीईआरटी बुक में कहीं नाम ही नहीं लिखा आइसोमर्स का। आइसोमर्स का कहीं कहीं जिक्र होगा एक पैराग्राफ में, लेकिन वो इतना बड़ा टॉपिक है जो बोर्ड्स में इतना प्रेफर्ड होता है ये टॉपिक आइसोमर्स, ठीक है। और इतने बढ़िया बढ़िया क्वेश्चन आते हैं इससे, तो ये समझना बहुत जरूरी है हायर क्लासेस के लिए भी। तो अगला टॉपिक पूरा इसको डिवोटेड होगा, ठीक है। अगले टॉपिक में आइसोमर्स की बात करेंगे, फिर तो फंक्शनल ग्रुप्स करते करते ये चैप्टर आराम आराम से खत्म करें। मैंने पहले ही बोला था थोड़े ज़्यादा अमाउंट ऑफ लेक्चर्स आएंगे इस टॉपिक से, टाइम हमारे पास है इसलिए आराम आराम से सारे टॉपिक्स को डिटेल में पढ़ते जाएंगे, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। That's it for today. और हाँ, इंस्टाग्राम पे भी आ जाना और Anurag Educational Academy पे स्टे ट्यून्ड भी रहना। बाय।